भारत की राजधानी कहाँ स्थित है? दिल्ली, बेंगलुरु, हैदराबाद, लखनऊ। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली। भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है, इसलिए इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दिल्ली। हुसैन सागर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? A Hyderabad, B Najibabad, C Ghaziabad, D Allahabad. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा option number A Hyderabad. Hyderabad में हुसैन सागर झील स्थित है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में लाल किला कहाँ स्थित है? हैदराबाद, गाजियाबाद, दिल्ली या मुंबई? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दिल्ली में है। लाल किला भारत के दिल्ली में स्थित है। आर्य समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? Option A Swami Dayanand Saraswati, option B Acharya Vinoba Bhave, option C Raja Ram Mohan Roy, option D Lal Bahadur Shastri ji ने। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। भारतीय झंडा तिरंगा की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? ऑप्शन ए दो अनुपात तीन, ऑप्शन बी तीन अनुपात दो, ऑप्शन सी चार अनुपात पाँच, ऑप्शन डी एक अनुपात दो। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारतीय तिरंगा झंडा की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारत में सबसे पहले रेलवे का संचालन किस राज्य में हुआ था? Option A Delhi, option B Lucknow, option C Mumbai, option D Hyderabad. तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत में रेलवे का सर्वप्रथम संचालन मुंबई में हुआ था, इसलिए ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा किस जिले में होती है? Option A Gorakhpur, option B Saharanpur, option C Lucknow, option D Ghaziabad. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा option number A Gorakhpur. Uttar Pradesh के गोरखपुर ज़िले में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, सुप्रसिद्ध काशी विश्वनाथ मंदिर भारत के किस नगर में स्थित है? Option A Varanasi, option B Ayodhya, option C Lucknow, option D Prayagraj. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, वाराणसी में सुप्रसिद्ध काशी विश्वनाथ मंदिर स्थित है, इसलिए इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है? Option A Delhi, option B Lucknow, option C Jaipur, option D Mumbai. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी जयपुर। भारत के जयपुर शहर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है क्योंकि वहाँ की सारी बिल्डिंगें, सारे जो घर बनाए गए हैं वो गुलाबी रंग से रंगे हुए हैं, इसलिए इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस सुप्रसिद्ध गायिका को स्वर कोकिला कहा जाता है? Option A Asha Bhosle ji, option B Lata Mangeshkar, option C Alka Yagnik, option C Kavita Krishnamurti ji. तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत की सुप्रसिद्ध गायिका लता मंगेशकर जी को स्वर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि सामान्य ज्ञान से संबंधित थे। हमें उम्मीद है कि आप सभी को ये सारे क्वेश्चन ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर हमारे द्वारा बताए गए इस क्वेश्चन से आपको थोड़ा भी नॉलेज मिलता है और थोड़ी भी जानकारी हासिल होती है तो प्लीज़ हमारे चैनल पर जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। और इस तरह की छोटी-छोटी वीडियो और जानकारी भरी वीडियो हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल पर जाकर हमारे चैनल को विजिट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। और हमारे चैनल का नाम है एजुकेशन टेक सपोर्ट और आप लोगों का प्यार ही हमें मोटिवेशन देगा, इसलिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।